हलो दोस्तों नमस्कार गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप लोग दोस्तों आज किस वीडियो में हम फिर से अगेन गोल्ड का अनेलैसिस करने वाले हैं और आपको बताने का प्रियास करेंगे कि आज गोल्ड के क्या ट्रेडिंग लेवल्स रह सकते हैं तो आए बिनादेरी के वीडियो को सुरू करते हैं जैसे कि हमने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि गोल्ड एक अप्ट्रेंड में चल रहा है तो अप्ट्रेंड में चलने का प्रोसेस होता है हायर आयर लो बनाता हुआ गोल्ड इस परकार से चल रहा है तो य जही जानने का प्रियास करेंगे कि क्या गोल्ड में सेलिंग कर सकते हैं लोंग टाइम फ्रेम में गोल्ड सेलिंग में आ चुका है या फिर अभी अप्ट्रेंड में है तो यहां पर आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने यहां पर यह दो लाइने लगाई हुई है यह आप देख अगर अगर हमारा यह जो लास्ट प्रिवियस जो यह हायर लो है अगर यहां पर इस समझ जह सकता है कि यहां कर सकते हैं if the salvage is as a चेलें पर यहां बाकि उगन लेवल पर गृक्ट-अजय चाहिए क्योंकि यहां पर आप देख रहे हैं लगधाção त्य प्रिछां में selling करके बड़िया profit बना सकते थे by the way अभी हम बात करते हैं यहाँ पर क्योंकि इस lower low को break कर दिया है और यहाँ पर अभी exactly इसी level पर है gold देखे मैं बोलता हूँ किसी भी level को अगर volume के साथ break किया जाता है जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे इस तरीके से volume वाली candle बनी then next यह वाली candle बनी तो यह भी volume वाली candle थी लेकिन यह जितनी भी नीचे आई उतनी 100% recover हो गई तो इसमें volume तो रहा ही नहीं selling का क्योंकि यह देखे pin bar type कुछ ऐसा बन गया आप देख सकते हैं जितनी भी selling होई उतनी ही यहाँ पर recover हो गई 100% और यहाँ पर इसी level पर exactly अभी market है यहाँ आप देख सकते हैं 1968 का जो level है यह higher low है यहाँ पर यह जो मैंने एक यहाँ पर यह line लगाई हुई है यह वाली ठीक तो अभी हमें करना क्या है देखो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर जो long time frame पर हम analysis कर रहे हैं और यहाँ पर हमारी जो mapping क्या बोलती है अगर gold को यहाँ पर नीचे की तरफ आना है तो यह देखे क्योंकि यहाँ पर यह consolidate कर रहा है इस level पर consolidate कर सकता है थोड़ा और भी उपर जा सकता है और इस परकार से नीचे की तरफ आना चाहिए क्योंकि उससे होगा क्या फिर हम यहाँ पर इसको high मान लेंगे यह जो level है और high के बाद बना low then lower high then lower low इस तरीके से अगर market आता है नीचे की तरफ तो हम यहाँ पर selling कर सकते हैं लेकिन इसके अपोजिट अगर ऐसा नहीं होता है दोस्तों क्योंकि यहाँ पर एक possibility और भी है कि यह वाला जो यहाँ पर यह जो low point है ब्रेक नहीं हुआ volume के साथ तो यहाँ पर market इस परकार से consolidate कर सकता है और फिर से अगेन एक new higher I बना सकता है और फिर इस परकार से market उपर की तरफ चल सकता है ठीक है तो दोनोई scenario हमने आपको market में बताए हैं तो यह आपको इसलिए बताए हैं क्योंकि आपको mapping पता होनी चाहिए और एक कदम आगे के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए बागी market उपर की तरफ जाता है या नीचे की तरफ जाता है आप उसमें profit बना सकते हैं ऐसे private group member आपको details में चीज़े बताए गई हैं long time frame में analysis करके कैसे आप short time frame में easily entry ले सकते हैं तो अगर आप private group की member है तो बिलकुल भी आप confused ना हो और आप market को identify कर सकते हैं कि कौन सा trend अभी चाल हुआ है क्योंकि यहां पर आप देख सकते हैं जो मैंने rectangle लगाया हुआ है यह एक range bound market है और range bound market में जो beginners होते हैं उनको trade करने में काफ़ी problem होती है और इस तरह का trending moment होता है जैसे कि आप ट्रेंड हुआ या फिर डाउन ट्रेंड हुआ तो उसमें profit बनाना काफ़ी आसान होता है तो यहां पर थोड़ा patience रखने के आप शकता है अगर आपको अच्छी trade नहीं मिल रही है तो trade को आप avoid भी कर सकते हैं बाकि setup के according आप trade कीजिए आई अभी देखते हैं EURUSD को दोस्तों यह मैंने आपके सामने EURUSD का chart लगाया है और जैसे कि आप देख सकते हैं last वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यहां से एक मतलब यह higher high बना और इस वाली सभी range को break करके उपर की तरफ गया EURUSD लेकिन उसके बाद higher low बनाएगा क्योंकि market consolidate हो गया यहां से यह उपर की तरफ जा रहा है लेकिन यह यहां तक भी आ सकता है definitely कोई problem नहीं है देन उसके बाद यहां पर आपको एक new higher high बनता हुआ दिखेगा इसको थोड़ा सा और जूम करते हैं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं EURUSD उपर की तरफ गया फिर से consolidate हुआ consolidate हो ही रहा है अभी दैन उसके बाद हम यहां पर उपर की तरफ expected करके चल रहे हैं EURUSD एक new higher high बनाएगा अपने इस वाले high को break करके तो यहां पर भी दोस्तों सेम आपको बताया था जो weekly forex fundamental analysis वाली उसमें हमने यहां पर USOL का जो analysis किया था आपको बताया था कि इस वाले level में USOL आएगा और यहां पर consolidate करेगा और यहां पर अगर consolidate करके और इसी level से अगर उपर की तरफ जाता है और consolidate नहीं भी करता है और अपने इस वाले level से नीचे की तरफ आ जाता है यहां पर इस तरीके से तो हमने बोला था आपको यहां पर आपको अपने रेंज बनाता लेकिन ऐसा नहीं हुआ यहां पर यह clear cut इस परकार से नीचे की तरफ जाए जा रहा है और अभी हमें यहां पर देखना है कि वेस और कितना नीचे तक जा सकता है अभी जो USOL नीचे की तरफ आ सकता है वह आपको यहां पर इस तरह की से यहां पर यह के लिए मिल सकते हैं आपर यहां ने जो एक रेंज लगाई है 74 से लेकर यहां पर आपको 76 तक USOL आने के लिए दिख सकता है और डेफिनेटली यह आपको आज बुदवार को जो शाम को कुरूड आल की इन्वेंटरी आएगी उस पर भी काफी डिपेंड करेगा USOL यहां पर इस लेवल पर आने के बाद उपर की तरफ जाएगा या फिर यहां से और भी नीचे जा सकता है ठीक है तो बागी आपको अपने टेक्निकल अनलैसे सेट अप के एकोडिंग ट्रेड करना है दोस्तों क्योंकि निउस को मैनुपलेट किया जा सकता है लेकिन चार्ट पर जो वहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना होता है थोड़ा सा प्रोफिट बनाने में प्रोब्लम आती है डेफिनेटली लेकिन अगर आपके पस बड़िया सेट अप है तो आप कन्फूज नहीं होंगे क्योंकि आपको क्लियर कट चीजे पता चलती है कब मार्के ट्रेंडिं चॉइन नहीं किया है तो दोस्तो हमारे दियेगे लिंक से अकाउंट ओपन करके अप प्राइवेट गुरूप का एकसेस फ्री ओफ कोस्ट ले सकते हैं अगर आपका अलड़ी अकाउंट है तो दोस्तो आप हमें वोट्सट पर मैसेज कर सकते हैं अपना आई भी चेंज कर स सकते हैं आपको हमारे तरफ से हाई प्रोफाइल ट्रेडिंग प्रोवाइड की जाती है जिसके लिए आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है एकदम निसल्क है बागी दोस्तों इसी तरीके से ध्यान से ट्रेडिंग करते रहिए और कमाते रहिए मिलते हैं आपसे कि यर बाइवे नहीं आपसे जाता है